Welcome back to my YouTube channel guys. आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज की वीडियो है बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ मैं जो आपको बताना चाहती हूँ, तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा। दो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो मैं आपको बताना चाहती हूँ। जैसे कि फर्स्ट है रीडिंग के रिगार्डिंग, जैसे कि अक्टूबर में और नवंबर में रीडिंग कैसे आने के चांसेस हैं। जैसे कि मैं आपको वेबसाइट भी बताऊंगी जिस वेबसाइट से आपको प्रैक्टिस करनी चाहिए रीडिंग के लिए। फर्स्ट हम बात करते हैं लेवल के रिगार्डिंग। जैसे कि अक्टूबर और नवंबर में जो लेवल आने के चांसेस हैं वो रहेंगे रीडिंग के इजी टू मॉडरेट या मॉडरेट रह सकते हैं। सिर्फ यही दो चांस मतलब लेवल हैं जो रह सकते हैं। अगर हम बात करें डिफ़िकल्ट लेवल की, डिफ़िकल्ट लेवल की रीडिंग आने के बिल्कुल भी चांसेस नहीं हैं अक्टूबर और नवंबर में। बट दिसंबर में पॉसिबिलिटी है कि डिफ़िकल्ट लेवल आ सकता है, बट इन दो मंथ्स में लेवल रहेगा ईजी या ईजी टू मॉडरेट। अब हम बात करते हैं कि हमें कौन सी वेबसाइट से प्रैक्टिस करनी चाहिए रीडिंग रीडिंग के रिगार्डिंग। आप मेरी राइटिंग टास्क की ऑलरेडी प्रोडक्शन वीडियो में डाल चुकी हूँ, आप वो भी जाकर चेक कर सकते हैं। और स्पीकिंग क्यू कार्ड की प्रोडक्शन वीडियो भी अक्टूबर मंथ के लिए वो भी डाल दी है। साथ ही साथ मोस्ट आस्क्ड क्यू कार्ड वो भी अपलोड किए हुए हैं, आप जाकर वीडियो चेक कर सकते हैं मेरे चैनल पर। जैसे कि जो वेबसाइट जहाँ से मोस्टली रीडिंग पैसेजेस आते हैं, फर्स्ट वेबसाइट है ielts fever डॉट कॉम और सेकंड वेबसाइट है फर्स्ट जैसे कि ielts फीवर डॉट कॉम, यहाँ से मोस्टली रीडिंग पैसेजेस हमेशा आते ही आते हैं। सेकंड वेबसाइट है ielts online training dot com, ielts training online dot com ये वेबसाइट है। थर्ड वेबसाइट है मिनी ielts डॉट कॉम। जैसे कि जो मिनी ielts डॉट कॉम है वेबसाइट है, ये वाली वेबसाइट से मोस्टली कैम्ब्रिज का मटेरियल लिया जाता है और इससे भी काफ़ी बार रीडिंग पैसेजेस आए हैं। बट फर्स्ट मैं प्रेफरेंस दूंगी ielts फीवर डॉट कॉम को, बिकॉज मोस्टली वहाँ से रीडिंग आती ही आती है, जैसे कि मोस्टली चांसेस होते हैं। और मैंने पिछले प्रीवियस एग्जाम्स में विद डेट्स बताया हुआ है, विद रीडिंग पैसेजेस के नेम बताए हुए हैं। बट क्या होता है कि रीडिंग पैसेज वो ही आते हैं, बट वो क्वेश्चन चेंज कर देते हैं। सबसे बड़ी ये चीज़ होती है, काफ़ी बच्चे आंसर्स को रट्टा लगा लेते हैं तो जिसकी वजह से उनका खुद का ही नुकसान होता है। अब हम आगे बात करते हैं कि काफ़ी बच्चों को प्रॉब्लम आया आ रही है, जैसे कि अक्टूबर का मंथ स्टार्ट हो गया है, जैसे आज सेकेंड अक्टूबर है तो अक्टूबर की ऑलमोस्ट सारी सीट्स बुक हो चुकी हैं हर एक सिटी में। जैसे कि नाइन्टी नाइन्टी परसेंट सीट्स हैं जो बुकड हो चुकी हैं सारी सिटीज़ में। कुछ ही जगह हैं जहां अक्टूबर मंथ की अभी आ, मतलब कि बुकिंग अभी रहती है कुछ जगह पे। बट ज़्यादातर जो बच्चे अब एग्ज़ाम बुक करने के बारे में सोच रहे हैं कि अक्टूबर में वो एग्ज़ाम बुक करेंगे, तो उनको जो डेट मिलेगी वो सिक्स नवंबर की ही मिलेगी या सिक्स नवंबर से आगे की मिलेगी। जब वो एग्ज़ाम बुक करने के लिए जाएंगे तब उनको बोली जाएगी सिक्स नवंबर, तब वो बोलेंगे कि हम अपने पेरेंट्स के साथ डिस्कस करके बताएंगे। तो जब वो अपने पेरेंट्स के साथ डिस्कस करेंगे तब तक वो सिक्स नवंबर की भी डेट है वो भी बुक हो चुकी होगी। तो मैं आपको ये चीज़ कहना चाहूँगी कि जब भी आपने अपना एग्ज़ाम बुक करना है तो एक मंथ पहले अपना एग्ज़ाम बुक कर लीजिएगा।
जैसे कि मैं ये सारी चीज़ें हैं जो आपको बताना चाहती थी। आप मेरी रीडिंग एंड राइटिंग और लिसनिंग की जाके प्ले चेक कर सकते हैं, आपको वहाँ से बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। And do subscribe to my YouTube channel guys.